Hello everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Financial Accounting का EXAM pattern आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो रेगुलर हो, SOL हो या फिर Ncweb हो, सभी के लिए यूज़फुल रहने वाली है। ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं यार एग्ज़ाम कितने मार्क्स का आएगा। रेगुलर के बच्चों का ये पेपर जो होता है Financial Accounting, ये 55 मार्क्स का आता है, because 20 marks का उनका टैली का प्रैक्टिकल होता है। तो अगर आप मार्च में अपेयर होने वाले हैं First Semester में, तो एक बार अपने कॉलेज से ज़रूर कंसल्ट कर लें कि हमारा पेपर 55 का ही आएगा या 75 का आएगा, because colleges अभी खुले नहीं हैं, तो प्रैक्टिकल जो टैली का प्रैक्टिकल है वो होगा कॉलेज में या नहीं होगा, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। तो एक बार ज़रूर अपने कॉलेज से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। ठीक है, अदरवाइज़ अगर टैली का प्रैक्टिकल नहीं है तो आपके पास जो ऑप्शन होगा वो मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। ठीक है, बाकी इसके अलावा जो SOL के स्टूडेंट हैं उनको तो कोई प्रैक्टिकल नहीं होता, कोई असाइनमेंट कुछ नहीं होता, तो पूरा पेपर उनका 75 मार्क्स का आएगा। हो सकता है 100 मार्क्स का भी आता है, बट 75 के ज़्यादा चांसेस हैं। तो पहले हम बात करते हैं इसमें टोटल नंबर ऑफ़ यूनिट्स की। टोटल नंबर ऑफ़ यूनिट्स दोस्तों हैं आपकी 5। ठीक है, यूनिट 1 में आपका इंट्रोडक्शन वगैरह है, प्लस उसमें यूनिट 1 के अंदर फाइनल अकाउंट आपको बनाने होते हैं, जिसमें जो सोल प्रोप्राइटर होता है जिसमें आपका ट्रेडिंग एंड पीएनएल और बैलेंस शीट बनती है, और एनपीओ होता है जिसमें आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट बनती है। यूनिट 2 आपका डेप्रिसिएशन प्लस इन्वेंट्री वैल्यूएशन से रिलेटेड है। ठीक है, यूनिट 3 आपका Hire Purchase plus lease transaction से रिलेटेड है। यूनिट 4 आपका branch account plus departmental account से रिलेटेड है, और यूनिट 5 में आपकी चॉइस है। यहाँ पर यूनिट 5 को आपको ठीक से समझना होगा। यूनिट 5 में कंप्यूटराइज अकाउंटिंग या अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म है। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे कि मैं आपको कह रहा था कि रेगुलर के स्टूडेंट का अगर प्रैक्टिकल होता है इस साल, देखो मार्च 2021 की बात कर रहा हूँ मैं, अगर आप उसके बाद वीडियो देख रहे हो, अगर आप 2022 के लिए वीडियो देख रहे हो तो ऑफकोर्स आपका प्रैक्टिकल होगा। ठीक है, मार्च 2021 में अभी कंफर्म नहीं है कि रेगुलर के बच्चों का आप उनके कॉलेज प्रैक्टिकल ले रहे हैं या नहीं। अगर ले रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं ले रहे हैं तो उनको ये अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म वाली यूनिट करनी पड़ेगी। ठीक है, अच्छा, बाकी SOL के बच्चों को तो करनी है ही। अब हम बात करते हैं EXAM pattern की। क्वेश्चन नंबर 1 दोस्तों जो होगा वो आपका यूनिट 1 से आएगा, जिसमें थ्योरी आपसे पूछी जाएगी। 3 मार्क्स का होता है क्वेश्चन नंबर 1। ठीक है, जिसमें से आपको जो बेसिक थ्योरी होती है यूनिट 1 में से Financial Accounting की, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूछ लिया जाएगा। तो ये 3 मार्क्स की थ्योरी आपकी यूनिट 1 में से आएगी। फिर यूनिट 2 आती है हमारी, जिसमें फाइनल अकाउंट है, और फाइनल अकाउंट एनपीओ के भी हैं और सोल प्रोप्राइटर के भी हैं। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि यूनिट 1 में आपको फाइनल अकाउंट किसके करने हैं। वैसे तो मैं रिकमेंड करूँगा दोनों के ही करके जाओ, बट जब चॉइस दे ही रहे हैं वो लोग कि भाई या तो आप एनपीओ का फाइनल अकाउंट करो या फिर सोल प्रोप्राइटर का करो, जो ट्रेडिंग एंड पीएनएल और बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन नंबर 2 में चॉइस होगी, 13 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, चॉइस होगी। एक में आपको एनपीओ के फाइनल अकाउंट बनाने पड़ेंगे और दूसरे में आपको ट्रेडिंग एंड पीएनएल के बनाने होंगे। ठीक है, अच्छा, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 क्या होगा दोस्तों, ये आपका होगा डेप्रिसिएशन वाली यूनिट में से। क्वेश्चन नंबर थ्री में अगेन चॉइस होगी, एट प्लस फाइव मार्क्स के दो दो पार्ट होंगे, एक पार्ट आठ मार्क्स का होगा, दूसरा पार्ट पाँच मार्क्स का होगा। आठ मार्क्स का जो होगा वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होगा डेप्रिसिएशन में से, और पाँच मार्क्स का जो होगा वो इन्वेंट्री वैल्यूएशन का थ्योरी क्वेश्चन होगा। इन्वेंट्री वैल्यूएशन में से perpetual versus periodic inventory system का डिफरेंस बहुत बार पूछा गया है, ये आप करके ज़रूर जाइएगा, ठीक है। और जो क्वेश्चन नंबर थ्री के चॉइस में क्वेश्चन होगा उसमें again numerical on depreciation plus practical question on inventory valuation, यानी कि numerical question on inventory valuation, जिसमें से आपको फर्स्ट इन फर्स्ट आउट या फिर last in first out, FIFO LIFO या फिर वेटेड एवरेज मेथड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ये जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थ्री बताया अगेन थर्टीन मार्क्स का है, एट प्लस फाइव। यहाँ पर एक चीज़ समझनी पड़ेगी, जो डेप्रिसिएशन का न्यूमेरिकल आ रहा है उसमें चेंज इन मेथड, जो क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट पार्ट होगा जिसमें न्यूमेरिकल ऑन डेप्रिसिएशन के साथ आपका इन्वेंट्री वैल्यूएशन का थ्योरी पार्ट है, तो उसमें चेंज इन मेथड नहीं होगा। लेकिन जो उसका और वाला पार्ट होगा जिसमें न्यूमेरिकल ऑन डेप्रिसिएशन के साथ न्यूमेरिकल ऑन इन्वेंट्री वैल्यूएशन है, तो भाई न्यूमेरिकल ऑन डेप्रिसिएशन में आपका चेंज इन मेथड होगा, ठीक है। तो एक पार्ट में चेंज इन मेथड नहीं करना आपको, दूसरे पार्ट में करना होगा। अभी आपको डिसाइड करना है कि डेप्रिसिएशन वाली यूनिट आप कर रहे हो तो चेंज इन मेथड आपको करना चाहिए या नहीं। मेरे अकॉर्डिंग ज़रूर आपको चेंज इन मेथड वाला क्वेश्चन ज़रूर करके आना चाहिए, इसकी प्रैक्टिस ज़रूर आपको करनी चाहिए, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है question number four. Question number four दोस्तों हायर परचेज से रिलेटेड होगा, ठीक है। इसमें हायर परचेज का आपको फुल फ्लेज क्वेश्चन आएगा, जिसमें हायर परचेजर अकाउंट के बुक में एंट्री करनी होगी, हायर वेंडर के अकाउंट में बुक में एंट्री करनी होगी, इंटरेस्ट कैलकुलेशन, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। डेप्रिसिएशन और हायर परचेज के ऊपर मैंने वीडियोस बना रखी हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप चाहते हो उन वीडियोस को देखना तो ज़रूर देखिए, बहुत ही यूज़फुल वीडियोस आपके लिए वो रहेंगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर रहे थे हम, तो हायर परचेज का numerical question plus lease transaction की थ्योरी, ठीक है। तो लीज ट्रांजेक्शन की थ्योरी आपको ज़रूर से करके जानी है। और क्वेश्चन नंबर फोर के जो चॉइस में क्वेश्चन होगा अगेन सेम पैटर्न पर होगा, हायर परचेज का न्यूमेरिकल या फिर या फिर नहीं, हायर परचेज का न्यूमेरिकल उसके साथ लीज ट्रांजेक्शन की थ्योरी थ्री मार्क्स की। तो अगेन ये question number four thirteen marks का हो गया, ठीक है। तो अभी तक हम फोर्टी टू मार्क्स का डिस्कस कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों ब्रांच अकाउंटिंग या डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग से रिलेटेड होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में अगेन चॉइस होगी, ठीक है। जो पहली चॉइस इन लोगों ने क्वेश्चन नंबर फाइव में दी है वो ये होगी कि ब्रांच अकाउंट आपको बनाना पड़ेगा और उसके रिलेटेड जितने भी अकाउंट होते हैं like branch debtor account, branch stock account और Branch P N L account, stock reserve account, branch adjustment account, ये सब चीज़ें आपको बनानी होंगी। या फिर क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ जो चॉइस में क्वेश्चन है उसके दो पार्ट हैं, एक न्यूमेरिकल ऑन ब्रांच अकाउंट और एक न्यूमेरिकल ऑन डिपार्टमेंटल अकाउंट। तो भाई जो चॉइस वाला जो न्यूमेरिकल ऑन ब्रांच अकाउंट है चॉइस में, इसमें आपको सारे अकाउंट नहीं बनाने, ठीक है। जैसे फुल फ्लेज क्वेश्चन ऊपर वाले में बना रहे थे, वैसे नीचे वाले में सारे अकाउंट नहीं बनाने होंगे। और इसके साथ न्यूमेरिकल है डिपार्टमेंटल अकाउंट का, ठीक है। तो यहाँ तक अगर आप रेगुलर के बच्चे हैं तो यहाँ तक आपका काम खत्म हो गया। अगेन मैं रिपीट करूँगा कि अगर आपका टैली नहीं है तो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स अटेम्प्ट करना होगा, जो कि बीस मार्क्स का होगा। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें आपको पंद्रह मार्क्स का जो डिसोल्यूशन है, डिसोल्यूशन ऑफ अ फर्म, जिसमें रियलाइजेशन अकाउंट बनता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनता है, कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट बनता है, ये आपको ज़रूर से करना है। पंद्रह मार्क्स का ये क्वेश्चन ज़रूर से आने वाला है। एस के स्टूडेंट को तो ज़रूर आने वाला है, बिकॉज उसमें टैली तो है नहीं। तो डिसोल्यूशन ऑफ अ फर्म से पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन ज़रूर आएगा, आप उसको करके ही जाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में अगेन चॉइस है, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ आपका कॉम्बिनेशन कैसा होगा चॉइस में। तो पहला पार्ट है उसमें आपका थ्योरी पूछी जाएगी डिसोल्यूशन की, ठीक है। थ्योरी पूछी जाएगी, डिसोल्यूशन की नहीं, सिर्फ थ्योरी है यूनिट सिक्स में से, क्योंकि यूनिट सिक्स में जो और पार्ट वाला है उसमें अकाउंटिंग ऑफ पार्टनरशिप फर्म है, जिसमें डिसोल्यूशन के तो न्यूमेरिकल है, लेकिन उसके साथ साथ एडमिशन भी है, उसमें रिटायरमेंट भी है, डेथ भी है। तो एडमिशन, रिटायरमेंट या डेथ, इसकी थ्योरी, इसकी प्रैक्टिकल नहीं आएगा, इसका थ्योरी करके ज़रूर जाना आप, ठीक है। तो और चॉइस में जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स में, उसमें पीस मील डिस्ट्रीब्यूशन की न्यूमेरिकल या थ्योरी प्लस अगेन डिसोल्यूशन का आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का आएगा। गार्ने वर्सेस मुरे रूल्स है, वो भी आप ज़रूर से करके जाइएगा इस यूनिट में से, ठीक है। तो यही यूनिट थी, 55 प्लस 20 75 मार्क्स का आपका, आपका पेपर हो गया। तो कोई भी यूनिट ऐसी नहीं है जिसमें चॉइस हो, ठीक है। जो यूनिट अगर आप कोई यूनिट छोड़ के जा रहे हैं तो समझ लो आप पेपर छोड़ के जाओगे, ठीक है। इसमें कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसमें चॉइस हो। हमारे टाइम पे क्या होता था दोस्तों 2015-16 में कि इसमें दो तीन यूनिट और एक्स्ट्रा थी, जिसमें आपका जॉइंट वेंचर था, इसमें कंसाइनमेंट अकाउंट था, तो हमारे पास चॉइस होती थी कंसाइनमेंट करके जाएं या जॉइंट वेंचर करके जाएं। लेकिन आपके में यूनिट्स काफ़ी कम कर दिए हैं और इसमें कोई चॉइस आपकी नहीं है, सारी यूनिट्स आपको करनी पड़ेंगी। तो यही दोस्तों आज की इस वीडियो में अपडेट थी। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.